अक्षरधाम का अर्थ है भगवान का दिव्य निवास। इसे भक्ति, पवित्रता और शांति के शाश्वत स्थान के रूप में जाना जाता है। नई दिल्ली में स्वामीनारायण अक्षरधाम एक मंदिर है, भगवान का निवास, पूजा का एक हिंदू घर और भक्ति, शिक्षा और सद्भाव के लिए समर्पित एक आध्यात्मिक और सांस्कृतिक परिसर। कालातीत हिंदू आध्यात्मिक संदेश, जीवंत भक्ति परंपराएँ और प्राचीन वास्तुकला सभी इसकी कला और वास्तुकला में प्रतिध्वनित हैं। मंदिर भगवान स्वामीनारायण एक सात आठ एक एक आठ तीन शून्य हिंदू धर्म के अवतार, देवता और महान संतों के लिए एक विनम्र श्रद्धांजलि है। 6 नवंबर 2005 को एचएच प्रमुख स्वामी महाराज के आशीर्वाद और कुशल कारीगरों और स्वयंसेवकों के समर्पित प्रयासों के माध्यम से पारंपरिक रूप से स्टाइल वाले परिसर का उद्घाटन किया गया था। अक्षरधाम का प्रत्येक तत्व आध्यात्मिकता से प्रतिध्वनित होता है, मंदिर, प्रदर्शनियां और यहाँ तक बगीचे भी। अक्षरधाम मंदिर में 200 से अधिक मूर्तियाँ हैं, जो कई सहस्राब्दियों से आध्यात्मिक दिग्गजों का प्रतिनिधित्व करती हैं। अक्षरधाम का आध्यात्मिक आधार यह है कि प्रत्येक आत्मा संभावित रूप से दिव्य है। चाहे हम परिवार की सेवा कर रहे हों, अपने पड़ोसियों के देश की या दुनिया भर के सभी जीवों की, प्रत्येक सेवा देवत्व की ओर बढ़ने में मदद कर सकती है। प्रत्येक प्रार्थना स्वयं को सुधारने और ईश्वर के करीब जाने का आह्वान है। अक्षरधाम की यात्रा एक आध्यात्मिक रूप से समृद्ध अनुभव है। चाहे वह प्रार्थना की शक्ति को महसूस करने में हो, अहिंसा की शक्ति को महसूस करने में, हिंदू धर्म के प्राचीन सिद्धांतों की सार्वभौमिक प्रकृति से अवगत होने में, या सिर्फ पृथ्वी पर भगवान के निवास की सुंदरता को निहारने में, प्रत्येक तत्व का एक आध्यात्मिक महत्व है। 6 नवंबर 2005 को खोला गया बोचासनवासी श्री अक्षर पुरुषोत्तम स्वामीनारायण संस्था बीएपीएस द्वारा निर्मित। एच एच योगी जी महाराज एक आठ नौ दो एक नौ सात एक सी से प्रेरित परम पावन प्रमुख स्वामी महाराज द्वारा बनाया गया इस परिसर को बनाने में तीन सौ शून्य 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 से अधिक स्वयंसेवी घंटे लगे। इसके निर्माण में दुनिया भर के आठ हजार से अधिक स्वयंसेवकों ने भाग लिया। मंदिर जटिल नक्काशीदार बलुआ पत्थर और संगमरमर से निर्मित है। भगवान स्वामीनारायण के जीवन और प्रार्थना, करुणा और अहिंसा जैसी शिक्षाओं सहित हिंदू धर्म पर प्रदर्शनियां, खुले बगीचे, जलाशय और बावड़ी वाला आंगन। स्वामीनारायण अक्षरधाम परिसर का हृदय अक्षरधाम मंदिर है। 6 नवंबर 2005 को उद्घाटन किया गया। मंदिर भगवान को सम्मान देने वाले घर की पेशकश करने का एक प्रयास है। उनकी महिमा और दिव्यता यहाँ पृथ्वी पर भगवान के लिए एक कालातीत, सुंदर और शांतिपूर्ण घर। यह भगवान का एक लौकिक निवास है और वह भक्ति, मूल्यों और संस्कृति को प्रेरित करता है। वास्तुकला की दृष्टि से मंदिर पारंपरिक भारतीय हिंदू वास्तुकला के लिए एक श्रद्धांजलि है। इसे वास्तुकला विज्ञान पर प्राचीन और मध्य युग के मध्यकालीन भारतीय ग्रंथों को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। शिल्प शास्त्रों ने मंदिर के डिजाइन और निर्माण को नक्काशी की अपनी विशिष्ट शैली और इसके अनुपात से बचने के लिए निर्देशित किया है। तदनुसार मंदिर निर्माण में लौह धातु के उपयोग के बिना बनाया गया है।
अक्षरधाम मंदिर में दो सौ चौंतीस जटिल नक्काशीदार खंभे, नौ अलंकृत गुंबद, बीस चतुष्कोणीय शिखर और भारत के हिंदू धर्म के आध्यात्मिक व्यक्तित्वों की बीस हजार मूर्तियाँ हैं। मंदिर आकाश में 141.3 फीट तक पहुँचता है, 316 फीट चौड़ा है और तीन सौ छप्पन फीट लंबा है। मंदिर के अंदर प्रत्येक पूजनीय नक्काशीदार स्तंभ, छत और गुंबद भक्ति की कहानी साझा करते हैं, एक देवता के दर्शन करते हैं या भगवान स्वामीनारायण के जीवन से एक घटना को कैप्चर करते हैं। अक्षरधाम मंदिर का आंतरिक गर्भगृह या गर्भगृह भगवान स्वामीनारायण का घर है और गुरुओं के उनके दिव्य उत्तराधिकार गुणातीतानंद स्वामी, भगत जी महाराज, शास्त्री जी महाराज, योगी जी महाराज और प्रमुख स्वामी महाराज। अक्षर ब्रह्म की अभिव्यक्ति के रूप में गुरु अक्षर ब्रह्म की अभिव्यक्ति के रूप में भगवान के शाश्वत सेवक और साधुता और भक्ति के आदर्श हैं। वे भगवान स्वामीनारायण की सेवा और पूजा करते हुए गर्भगृह में रहते हैं। भगवान स्वामीनारायण द्वारा पृथ्वी पर अपने समय के दौरान पवित्र की गई वस्तुओं को भी सीधे गर्भगृह के पीछे दर्शन के लिए संरक्षित किया जाता है। गर्भगृह के आसपास विशेष वेदियां सनातन धर्म के अन्य हिंदू देवताओं को समर्पित हैं, श्री सीताराम, श्री राधा कृष्ण, श्री लक्ष्मी नारायण और श्री शिव पार्वती। अक्षरधाम मंदिर के आंतरिक भाग को नौ मंडपम में विभाजित किया जा सकता है। विषयगत स्थान। ये नौ मंडपम जटिल नक्काशीदार मूर्तियों और स्तंभों से भरे हुए हैं और अद्वितीय गुंबदों और छत से ढके हुए हैं। इन मंडपमों के माध्यम से यात्रा करते हुए कोई भी प्रसिद्ध भक्तों, महान अवतारों और आनंदित आकाशीय प्राणियों से मिलता है। मंडपमों की अलंकृत डिजाइन और जटिल नक्काशी भगवान की अकल्पनीय सुंदरता और उस सुंदरता के प्रतिबिंब को प्रेरित करती है जो वे सृष्टि में प्रेरित करते हैं। एक पारंपरिक पत्थर के मंदिर के बाहरी हिस्से को मंडोवा के रूप में जाना जाता है। स्वामीनारायण अक्षरधाम का मंडोवा पिछले 800 वर्षों में भारत में निर्मित सबसे बड़ा, सबसे जटिल नक्काशीदार मंडोवा है। यह 25 फीट ऊंचा, 611 फीट लंबा है और इसमें हिंदू धर्म के कई महान ऋषियों, साधुओं, भक्तों, आचार्यों और अवतारों की 200 मूर्तियां हैं। मंडोवा के आधार को जगती कहा जाता है। इस परत में हमारे दैनिक संसार के जीवित प्राणियों की नक्काशी मिलती है। सबसे पहले हमारे पास हाथी है जो शक्ति का प्रतीक है, फिर शेर जो बहादुरी और क्रूरता का प्रतीक है। तत्पश्चात गति के लिए विख्यात व्याल, एक पौराणिक पशु, मिलता है। बाद की परतों में फूलों की नक्काशी मिलती है जो सुंदरता और सुगंध का प्रतिनिधित्व करती है। मंडोवा के मध्य में, जिसे विभूति के नाम से जाना जाता है, अवतारों, संतों, देवों, आचार्यों और भक्तों की मूर्तियां हैं। और इस परत के शीर्ष पर समरन है जो लोगों को जीवन में आध्यात्मिक ऊंचाई के लिए प्रयास करने के लिए प्रेरित करते हैं।
संपूर्ण मंडोवा एक व्यक्ति को अपने जीवन को सांसारिक सुखों की बेड़ियों से मुक्त करने और ईश्वर प्राप्ति की अंतिम स्थिति तक ले जाने के लिए प्रेरित करता है। यह सम्मान और प्रार्थना के संकेत के रूप में प्रदक्षिणा या प्रदक्षिणा करने की एक प्राचीन हिंदू परंपरा है। विश्वासी मंदिरों के चारों ओर दक्षिणावर्त चलते हैं ताकि इस विश्वास को मजबूत किया जा सके कि भगवान को किसी के जीवन का केंद्र होना चाहिए। अक्षरधाम मंदिर में इन परिक्रमाओं को करने का मार्ग तीन साठ फीट लंबे कांस्य राहत पैनलों से अलंकृत है। ये पैनल भगवान स्वामीनारायण के जीवन से दैवीय घटनाओं को चित्रित करते हैं और इन मार्गों पर चलने वाले भक्तों को परिक्रमा करते समय भगवान को याद करने में मदद करते हैं। मंदिर की वह परत जहां ये पटल स्थापित हैं, नारायण पीठ के रूप में जानी जाती है। मंदिर पारंपरिक और प्रतीकात्मक रूप से हाथियों के कंधों पर खड़ा होता है। एक विशिष्ट रचनात्मक अनुकूलन में स्वामीनारायण अक्षरधाम के आधार पर हाथी न केवल स्थिर खड़े हैं। गजेंद्र पीठ या एलिफेंट प्लिंथ प्रकृति के साथ, मनुष्यों के साथ और भगवान के साथ हाथियों की कहानियों और किंवदंतियों को प्रस्तुत करता है। हाथियों का यह चित्रण इन भव्य लेकिन कोमल जानवरों का सम्मान करने के लिए है और शांति, सुंदरता और सज्जनता के संदेश भी साझा करता है। स्वामीनारायण अक्षरधाम परिसर का दिल अक्षरधाम मंदिर है। 6 नवंबर 2005 को उद्घाटन किया गया। मंदिर भगवान को सम्मान देने वाले घर की पेशकश करने का एक प्रयास है। उनकी महिमा और दिव्यता यहाँ पृथ्वी पर भगवान के लिए एक कालातीत, सुंदर और शांतिपूर्ण घर। यह भगवान का एक लौकिक निवास है और वह भक्ति, मूल्यों और संस्कृति को प्रेरित करता है। वास्तुकला की दृष्टि से मंदिर पारंपरिक भारतीय हिंदू वास्तुकला के लिए एक श्रद्धांजलि है। इसे वास्तुकला विज्ञान पर प्राचीन और मध्य युग के मध्यकालीन भारतीय ग्रंथों को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। शिल्प शास्त्रों ने मंदिर के डिजाइन और निर्माण को नक्काशी की अपनी विशिष्ट शैली और इसके अनुपात से बचने के लिए निर्देशित किया है। तदनुसार मंदिर निर्माण में लौह धातु के उपयोग के बिना बनाया गया है। अक्षरधाम मंदिर में 234 जटिल नक्काशीदार खंभे, नौ अलंकृत गुंबद, 20 चतुष्कोणीय शिखर और भारत के हिंदू धर्म के आध्यात्मिक व्यक्तित्वों की बीस हजार मूर्तियां हैं। मंदिर आकाश में 141.3 फीट तक पहुंचता है, 316 फीट चौड़ा है और 356 फीट लंबा है। मंदिर के अंदर प्रत्येक पूजनीय नक्काशीदार स्तंभ, छत और गुंबद भक्ति की एक कहानी साझा करते हैं, एक देवता के दर्शन प्रदान करते हैं या भगवान स्वामीनारायण के जीवन से एक घटना को कैप्चर करते हैं। अक्षरधाम मंदिर का आंतरिक गर्भगृह भगवान स्वामीनारायण और गुरुओं के उनके दिव्य उत्तराधिकार का घर है। गुणातीतानंद स्वामी, भगत जी महाराज, शास्त्री जी महाराज, योगी जी महाराज और प्रमुख स्वामी महाराज।
अक्षर ब्रह्म की अभिव्यक्ति के रूप में गुरु अक्षर ब्रह्म की अभिव्यक्ति के रूप में भगवान के शाश्वत सेवक और साधुता और भक्ति के आदर्श हैं। वे भगवान स्वामीनारायण की सेवा और पूजा करते हुए गर्भगृह में रहते हैं। भगवान स्वामीनारायण द्वारा पृथ्वी पर अपने समय के दौरान पवित्र की गई वस्तुओं को भी सीधे गर्भगृह के पीछे दर्शन के लिए संरक्षित किया जाता है। गर्भगृह के आसपास विशेष वेदी सनातन धर्म के अन्य हिंदू देवताओं को समर्पित हैं। श्री सीताराम, श्री राधा कृष्ण, श्री लक्ष्मी नारायण और श्री शिव पार्वती। सम्मान और प्रार्थना के संकेत के रूप में प्रदक्षिणा या परिक्रमा करना एक प्राचीन हिंदू परंपरा है। विश्वासी मंदिरों के चारों ओर दक्षिणावर्त चलते हैं ताकि इस विश्वास को मजबूत किया जा सके कि भगवान को किसी के जीवन का केंद्र होना चाहिए। अक्षरधाम मंदिर में इन परिक्रमाओं को करने का मार्ग तीन साठ फीट लंबे कांस्य राहत पैनलों से अलंकृत है। ये पैनल भगवान स्वामीनारायण के जीवन से दैवीय घटनाओं को चित्रित करते हैं और इन मार्गों पर चलने वाले भक्तों को परिक्रमा करते समय भगवान को याद करने में मदद करते हैं। जिस मंदिर में ये पटल स्थापित हैं, उस परत को नारायण पीठ के नाम से जाना जाता है।
आइए दोस्तों, अब सीधे चलते हैं नारायण सरोवर की ओर।
स्वामीनारायण अक्षरधाम परिसर का हृदय अक्षरधाम मंदिर है।
जी हाँ फ्रेंड्स, वैदिक समय से भारत में प्रचलित जल तीर्थों की महत्वपूर्ण परंपरा का अनुसरण करते हुए अक्षरधाम मंदिर की तीनों ओर इस नारायण सरोवर की रचना की गई है।
6 नवंबर 2005 को उद्घाटन किया गया। मंदिर भगवान को सम्मान देने वाले घर की पेशकश करने का एक प्रयास है। उनकी महिमा और दिव्यता यहाँ पृथ्वी पर भगवान के लिए एक कालातीत, सुंदर और शांतिपूर्ण घर।
जल तीर्थ की चारों ओर 108 गौमुख से बहती पवित्र जलधाराएँ भगवान के पावनकारी 108 नामों का प्रतीक है।
यह भगवान का एक लौकिक निवास है और वह भक्ति, मूल्य और संस्कृति को प्रेरित करता है। वास्तुकला की दृष्टि से मंदिर पारंपरिक भारतीय हिंदू वास्तुकला के लिए एक श्रद्धांजलि है।
आइए अब देखते हैं अभिषेक मंडपम।
इसे वास्तुकला विज्ञान पर प्राचीन और मध्य युग के मध्यकालीन भारतीय ग्रंथों को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है।
शुभ कामनाओं एवं प्रार्थनाओं के साथ दर्शक श्री नीलकंठ ब्रह्मचारी की मूर्ति पर गंगा जल से विधि पूर्वक अभिषेक कर धन्यता का अनुभव करता है।
शिल्प शास्त्रों ने मंदिर के डिजाइन और निर्माण को नक्काशी की अपनी विशिष्ट शैली और इसके अनुपात से बचने के लिए निर्देशित किया है। तदनुसार मंदिर निर्माण में लौह धातु के उपयोग के बिना बनाया गया है।
साथ साथ परिक्रमा लाल पत्थरों में निर्मित की गई 144 चतुष्कोण शिखरों, 1142 स्तंभों और 145 झरोखों से युक्त दो मंजिली परिक्रमा अक्षरधाम की चारों ओर पुष्पमाला की तरह शोभायमान है।
अक्षरधाम मंदिर में 234 जटिल नक्काशीदार खंभे, नौ अलंकृत गुंबद, 20 चतुष्कोणीय शिखर और भारत के हिंदू धर्म के आध्यात्मिक व्यक्तित्वों की बीस हजार मूर्तियां हैं। मंदिर आकाश में 141.3 फीट तक पहुंचता है, 316 फीट चौड़ा है और 356 फीट लंबा है।
और अब हम सीधे चलते हैं योगी हृदय कमल की ओर।
मंदिर के अंदर प्रत्येक पूजनीय नक्काशीदार स्तंभ, छत और गुंबद भक्ति की कहानी साझा करते हैं, एक देवता के दर्शन करते हैं या भगवान स्वामीनारायण के जीवन से एक घटना को कैप्चर करते हैं।
मनोहारी ढलान पर छाई हरी घास के मध्य में यह एक विशाल अष्टदल कमल है। पवित्र भावनाओं का।
अक्षरधाम मंदिर का आंतरिक गर्भगृह या गर्भगृह भगवान स्वामीनारायण का घर है और गुरुओं के उनके दिव्य उत्तराधिकार गुणातीतानंद स्वामी, भगत जी महाराज, शास्त्री जी महाराज, योगी जी महाराज और प्रमुख स्वामी महाराज। अक्षर ब्रह्म की अभिव्यक्ति के रूप में गुरु अक्षर ब्रह्म की अभिव्यक्ति के रूप में भगवान के शाश्वत सेवक और साधुता और भक्ति के आदर्श हैं। वे भगवान स्वामीनारायण की सेवा और पूजा करते हुए गर्भगृह में रहते हैं। भगवान स्वामीनारायण द्वारा पृथ्वी पर अपने समय के दौरान पवित्र की गई वस्तुओं को भी सीधे गर्भगृह के पीछे दर्शन के लिए संरक्षित किया जाता है। गर्भगृह के आसपास विशेष वेदियां सनातन धर्म के अन्य हिंदू देवताओं को समर्पित हैं, श्री सीताराम, श्री राधा कृष्ण, श्री लक्ष्मी नारायण और श्री शिव पार्वती। अक्षरधाम मंदिर के आंतरिक भाग को नौ मंडपम में विभाजित किया जा सकता है। विषयगत स्थान। ये नौ मंडपम जटिल नक्काशीदार मूर्तियों और स्तंभों से भरे हुए हैं और अद्वितीय गुंबदों और छत से ढके हुए हैं। इन मंडपमों के माध्यम से यात्रा करते हुए कोई भी प्रसिद्ध भक्तों, महान अवतारों और आनंदित आकाशीय प्राणियों से मिलता है। मंडपमों की अलंकृत डिजाइन और जटिल नक्काशी भगवान की अकल्पनीय सुंदरता और उस सुंदरता के प्रतिबिंब को प्रेरित करती है जो वे सृष्टि में प्रेरित करते हैं। एक पारंपरिक पत्थर के मंदिर के बाहरी हिस्से को मंडोवा के रूप में जाना जाता है।
स्वामीनारायण अक्षरधाम का मंडोवा पिछले 800 वर्षों में भारत में निर्मित सबसे बड़ा, सबसे जटिल नक्काशीदार मंडोवा है। यह 25 फीट ऊंचा, 611 फीट लंबा है और इसमें हिंदू धर्म के कई महान ऋषियों, साधुओं, भक्तों, आचार्यों और अवतारों की 200 मूर्तियां हैं। मंडोवा के आधार को जगती कहा जाता है। इस परत में हमारे दैनिक संसार के जीवित प्राणियों की नक्काशी मिलती है। सबसे पहले हमारे पास हाथी है जो शक्ति का प्रतीक है, फिर शेर जो बहादुरी और क्रूरता का प्रतीक है। तत्पश्चात गति के लिए विख्यात व्याल एक पौराणिक पशु मिलता है। बाद की परतों में फूलों की नक्काशी मिलती।